आज हमने अपने किचन में बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रेशे वाले शामी कबाब बनाए जो बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा यूनिक रेसिपी है। ना ही इन कबाबों में आपको मशीन यूज़ करने की ज़रूरत है, ना ही सिलबट्टे पे पीसने की ज़रूरत है। बहुत ही ज़्यादा झटपट तैयार होने वाले ये रेशे वाले कबाब बहुत ही ज़्यादा मज़े के होते हैं। आज से पहले आपने कभी भी अपने किचन में इस तरीके से शामी कबाब की रेसिपी ट्राई नहीं की होगी। तो बिना देर किए हुए मैं आपसे शानदार कबाब की रेसिपी शेयर करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam o Alaikum व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में बनाएंगे रेशे वाले शामी कबाब जो बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा यूनिक रेसिपी है। आधा किलो ली हमने चने की दाल, दो मीडियम साइज़ की प्याज ली और उसको बारीक बारीक काट के रख लिया और आधा किलो ही हमने चिकन ली। इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, वन टेबल स्पून डालेंगे ज़ीरा, वन टेबल स्पून जाएगा इसके अंदर पिसा हुआ सूखा धनिया, वन टेबल स्पून डालेंगे हम इसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च, एक डालेंगे हम चिकन क्यूब, वन टेबल स्पून डालेंगे हम पिसा हुआ गरम मसाला, वन टेबल स्पून डालेंगे इसके अंदर हम हल्दी, वन टेबल स्पून डालेंगे इसके अंदर नमक। इस रेसिपी में हमें पिसे हुए गरम मसाले ही ऐड करने हैं, साबुत गरम मसाले आप नहीं डालिएगा। पैन हमने गरम करने के लिए रख दिया था। सबसे पहले हम फ्राई करेंगे प्याज। प्याज को हमने मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे प्याज को फ्राई करेंगे तो हमारी प्याज जल जाएगी और जिस तरीके से हम क्रिस्पी प्याज चाह रहे हैं वो हमारी नहीं होगी। प्याज का गोल्डन कलर आने तक हम अच्छी तरीके से इसको फ्राई करेंगे और कंटिन्यू चम्मच हिलाते रहेंगे। प्याज हमारी फ्राई हो गई है, अब हम इसको निकाल कर रख लेंगे ठंडा होने के लिए। अब हम तैयार करेंगे अपने कबाब का मसाला। जितनी भी चीज़ें मैंने आपको दिखाई थी वो एक एक करके इसके अंदर ऐड कर दीजिएगा और पानी आपने इसके अंदर एक गिलास डालना है। ये आधा किलो दाल के कबाब का मसाला है। अगर आपके कबाब का मसाला ज़्यादा है और आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप इन मसालों की क्वांटिटी डबल कर दीजिएगा। इतने मज़े के ये कबाब बनते हैं और झटपट तैयार हो जाते हैं। जो वर्किंग वुमेन होती हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा आसानी वाले कबाब हैं। इतनी झटपट और जल्दी से तैयार हो जाते हैं ये कबाब। ना इसमें आपको मशीन यूज़ करने की ज़रूरत है, ना ही आपको सिलबट्टे पे पीसने की ज़रूरत है। दाल गलने तक हमने इनको कवर करके रख दिया था। दाल और चिकन का पीस हमारा अच्छी तरीके से गल गया था। अब हम चिकन के पीस को निकाल कर अलग रख लेंगे और ठंडा होने के बाद हम चिकन के पीस को फोक की मदद से रेशा रेशा कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ की मदद से भी रेशा कर सकते हैं, लेकिन फोक की मदद से बहुत जल्दी झटपट हो जाता है। रेशा आपने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना, थोड़ा मोटा रखना है। अब जो दाल के अंदर पानी रह गया था हम तेज़ फ्लेम करके उसका पानी खुश्क करेंगे। दाल का पानी अच्छी तरीके से खुश्क हो गया था। अब थोड़ी देर हम करेंगे इसको ठंडा। दाल को ठंडा करने के बाद आप इसको अच्छी तरीके से घोट लेंगे। अगर आपके पास हलीम घोटने वाला है तो आप उससे घोट सकते हैं या मेशर है तो उससे। बहुत जल्दी से ये कबाब तैयार हो जाते हैं हमारे। पाँच से दस मिनट में दाल फ़ौरन पिस जाती है इस तरीके से। अब हम इसके अंदर डालेंगे हरा मसाला। हरे मसाले के अंदर डालेंगे हम पाँच से छः कटी हुई हरी प्याज, धनिया और पुदीना। अब जो हमने फ्राई प्याज की थी हाथ की मदद से हम इसको चूरा कर लेंगे। इन कबाबों की जो स्पेशल चीज़ है वो यही है कि आप इसके अंदर फ्राई प्याज डालेंगे तो एक बहुत मज़ेदार सा फ्लेवर आता है।
अब एक एक करके हम सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद हमें बहुत अच्छी तरीके से इन सब चीज़ों को मिक्स करना है। कल मैंने आपसे गाजर के हलवे की रेसिपी शेयर की थी, अगर वो आपसे मिस हो गई है ऊपर लिंक आ रहा होगा, आप उस पर जाके क्लिक करें और कल वाले मेरे हलवे की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़े का हलवा बना था। आपने ये kabab लाजमी ट्राई करने हैं, बहुत ही मज़े के बनते हैं ये kabab. अगर आप भी चाहते हैं आप भी इसी तरीके की मज़ेदार सी रेसिपी ट्राई करें तो आपने वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना है। kabab का मसाला अच्छी तरीके से तैयार हो गया था, अब हम इसके kabab बना लेंगे। आप चाहें तो इन कबाबों को पंद्रह दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब हम करेंगे kabab को फ्राई, और फ्राई करने के लिए चाहिए होगा हमें एक अंडा। उसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और पिसा हुआ गरम मसाला। अंडे को हमें बहुत अच्छी तरीके से फेंटना है ताकि दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। अंडा फेंटने के दौरान हमने तवे को गर्म करने के लिए रख दिया था ताकि हम अपने kabab जल्दी से बना लें। ऑयल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो गया था। अब हम kabab को अंडे से कोट कर कर फ्राई करने के लिए डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे आपने kabab को फ्राई करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे kabab को तैयार करते हैं तो हमारे kabab अंदर से कच्चे रहते हैं और ऊपर से जल जाते हैं। आपने इसका साइड जब चेंज करना है जब एक साइड से लगे कि हमारे kabab अच्छे तरीके से फ्राई हो गए। हमें बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं चाहिए, हमें बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर चाहिए कबाबों के अंदर, इसलिए हमने इसको मीडियम फ्लेम पे ही तैयार करना है। अब हम अपने बाकी बचे हुए kabab को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। kabab हमारे तैयार हो गए हैं और डिश आउट भी हमने आपको करके दिखा दिया है। माशाल्लाह बहुत ही मज़े के ये kabab तैयार होते हैं। अगर आपके पास टाइम शॉर्ट है तो आप ये kabab ज़रूर ट्राई करें। जो भी इस kabab को खाएगा वो तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेगा। अगर आपको मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट्स में बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। बहुत ज़्यादा मुझे शेयर करें फ्रेंड्स एंड फैमिली में। वीडियो पसंद आने पे आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरी नई नई रेसिपी फ़ौरन आपके पास पहुँचे। अब मिलेंगे एक और मज़ेदार सी वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक दें मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।